रातों रात बाल बढ़ाने का ऐसा बेहतरीन सा नुस्खा आज की इस वीडियो में गाइज मैं शेयर कर रही हूँ। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Ayurvedic health and beauty secret में। गाइज आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ एक ऐसा बेहतरीन सा hairmask शेयर कर रही हूँ जिसे आप सर्दियों में रात भर के लिए लगाकर रख सकते हो गाइज, क्योंकि सर्दियों में हम अक्सर hairmask नहीं लगाते क्योंकि hairmask लगाने से हमें बहुत ज़्यादा सर्दी लगती है। ऐसे में अपने बालों की हम अच्छे से केयर नहीं कर पाते, पर आज ऐसा hairmask मैं शेयर कर रही हूँ जिसे आप ओवरनाइट लगाकर भी रख सकते हो, आपको सर्द भी नहीं लगेगी और इससे आपके hairfall एक या दो एप्लीकेशन में ही बंद हो जाएंगे और आपके बाल बहुत तेज़ी से लंबे घने होंगे। जो बाल झड़ चुके हैं वह भी जल्दी से वापस उगना भी शुरू हो जाएंगे। सो फ्रेंड, वीडियो बहुत हेल्पफुल है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें इस तरह की यूजफुल वीडियो देखते रहने के लिए, और वीडियो में एक प्यारा सा कमेंट जरूर करिएगा। सो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो इस night hair growth hair mask को बनाने के लिए गाइस सबसे पहले हमने यहाँ पर मेथी दाना लिया है। तो यहाँ पर दो से तीन चम्मच मेथी दाना को मैंने रात भर के लिए भिगो कर रख दिया था, तो मेथी दाना बिल्कुल अच्छे से फूल गया है। तो मेथी दाना अच्छे से फूल चुका है। तो अब यहाँ पर मैं मेथी दाना लूँगी दो से तीन चम्मच। तो आप अपनी ज़रूरत के अनुसार ले सकते हो, क्योंकि स्पेशली हमें ये hairmask अपने स्कैल्प में लगाना है। तो दो बड़े चम्मच या तीन चम्मच आप यहाँ पर मेथी दाना ज़रूर लीजिए, क्योंकि ये हमारे स्कैल्प पर अच्छे से आ भी जाएगा। मेथी जो होता है उसमें प्रोटीन प्रचुर मात्रा में होता है और हमारे बाल, बालों को प्रोटीन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। ये प्रोटीन हमारे बालों को तेज़ी से लंबा बनाने में, चमकदार बनाने में, शाइनी बनाने में, हेल्दी बनाने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। तो जो मेथी दाना है वो हमारे बालों में प्रोटीन की कमी को पूरा करता है, जिससे हमारे बालों के जो बाल डैमेज हो चुके हैं वह भी ठीक होते हैं। हमारा hairfall control होता है। मेथी जल्दी से झड़े बालों को दोबारा से उगाने में मदद करता है, सर के गंजेपन को दूर करने में मदद करता है और हेयर ग्रोथ को भी बहुत तेज़ी से बूस्ट करता है। तीन छोटे चम्मच मैंने यहाँ पर मेथी दाना ले लिया। उसके बाद उसके बाद गाइस मैंने यहाँ पर चार से पाँच लहसुन की कलियाँ ली हैं। तो लहसुन जो होता है उसमें जिंक और फास्फोरस जैसी प्रॉपर्टी पाई जाती हैं, जो कि हमारे स्कैल्प के फंगल इन्फेक्शन को दूर करते हैं, जैसे स्कैल्प में ईचिंग, खुजली जैसी प्रॉब्लम, दाने, फोड़े फुंसी की प्रॉब्लम दूर होती है। साथ ही सर के गंजेपन को दूर करता है और जो भी बाल झड़ चुके हैं उन्हें दोबारा से वापस उगाने में लहसुन बहुत अच्छा काम करता है। इसके अलावा हेयर ग्रोथ को बूस्ट करने में भी लहसुन बहुत ज़्यादा कारगर होता है। साथ ही लहसुन और मेथी ये दोनों की तासीर गर्म होती है, जिससे विंटर में हम इस hairmask को बहुत आसानी से अप्लाई कर सकते हैं, हमें ज़्यादा सर्द नहीं लगेगी। उसके बाद इसको मैंने पीस कर इसका पेस्ट तैयार कर लिया है गाइस। तो मैंने इस पेस्ट को सिलबट्टे पे बनाया है, तो बेहतर होगा आप इसको मिक्सी में पीसें तो इससे और भी ज़्यादा स्मूथ फाइन पेस्ट इसका बन जाता है। तो इस वजह से ये थोड़ा सा थिक बना हुआ है, तो आप इसको थोड़ा सा और थिन और स्मूथ पेस्ट तैयार कर सकते हो। तो पेस्ट हमारा बन गया है गाइज, बट वीडियो अभी ख़त्म नहीं हुई है, तो प्लीज़ वीडियो में शुरू से लास्ट तक बने रहिए, क्योंकि बहुत ही बेहतरीन सा hairmask है हर किसी के लिए, जिनको भी hairfall हो रहा है, मेल फीमेल सभी इसको यूज़ कर सकते हैं। बच्चों के स्कैल्प पर भी आप इसको लगा सकते हो, जो बारह तेरह साल के बच्चे हैं hairfall हो रहा है उनको भी आप इसको लगा सकते हो, बहुत जल्दी उनके hairfall control होंगे। तो अभी नेक्स्ट प्रोसेस के लिए गाइज हम यहाँ पर लेंगे सरसों का तेल। तो सरसों का ही तेल लेना है, सरसों का तेल सबसे बेस्ट है इस hairmask के लिए। बट अगर आपको सरसों का तेल किसी कारण से सूट नहीं करता तो आप यहाँ पर जैतून का तेल ले सकते हो, लेकिन सरसों का तेल सूट करता है तो सरसों का ही तेल आप यहाँ पर यूज करें।
इसका कोई अल्टरनेट नहीं है, बट आपको सूट नहीं करता तो फिर रेमेडी बेकार हो जाएगी, इसलिए आप यहाँ पर सूट ना करने की स्थिति में आप ऑलिव ऑयल यहाँ पर ले सकते हो। मैंने यहाँ पर तीन से चार चम्मच सरसों का तेल ले लिया है। इसको मैं गर्म करूँगी सबसे पहले, तो इसलिए मैंने इसको कलछी में निकाला हुआ है। सरसों के तेल में विटामिन ई प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। इसके अलावा सरसों का तेल हमारे को सुदृढ़ बनाता है, यानी मजबूत बनाता है, जड़ों से मजबूत बनाता है, लंबे समय तक काला घना और चमकदार बनाए रखने में मदद करता है। उसके बाद सरसों के तेल को हम गर्म कर लेंगे इस तरह से। तो गाइस तेल को बहुत ज़्यादा हीट नहीं करना है कि जैसे आप तड़का देते हो तो बहुत ज़्यादा हीट कर देते हो, ऐसे नहीं हीट करना है। आपको तेल को मीडियम गर्म करना है, तो बहुत ज़्यादा हीट नहीं करना कि बहुत तेज़ से धुआं निकलने लगे, तो ऐसा करने से तेल ख़राब हो जाएगा। तो बस इसको मीडियम गर्म करना है। उसके बाद जो उसके बाद जो हमने पेस्ट तैयार किया है मेथी और लहसुन का, वो इसमें डाल देना है और फ्लेम को तुरंत ही आपको बंद कर देना है। उसके बाद इस पेस्ट को और तेल को अच्छे से मिक्स कर लेना है, बट कलछी में इसको मिक्स करने में थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है, इसलिए मैंने इसको बोल में वापस से डाल लिया है। अगर आपको तेल कम लगता है तो आप तेल थोड़ा सा और गर्म करके यहाँ पर ले सकते हो। तो अपनी ज़रूरत के अनुसार तेल की क्वांटिटी आप यहाँ कम ज़्यादा कर सकते हो। बिल्कुल अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है और बहुत ही स्मूथ सा पेस्ट हमारा बनकर रेडी हो गया है गाइस। ये hairmask जो है हेयर रीग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो अगर आपको बहुत ज़्यादा hairfall हो रहा है और जो बाल आपके झड़ गए हैं वह दोबारा से नहीं उग रहे हैं, तो इस hairmask को आप ज़रूर अप्लाई करें। तो तेल मुझे कम लग रहा था, इसलिए दो चम्मच सरसों का तेल मैंने और गर्म करके इसमें ऐड कर दिया है। तो इसको बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर ये बिल्कुल स्मूथ सा पेस्ट बना होता है तो ये और भी ज़्यादा अच्छा हो जाता है हमें अप्लाई करने में। तो अगर आप मिक्सी में इसको पीस कर स्मूथ पेस्ट बना लेते हैं तो और भी ज़्यादा बेहतरीन होता है। तो गाइज ये hairmask हमारा बनकर रेडी हो गया है। ये ओवरनाइट hairgrowth mask है, यानी कि आप इसको लगाकर रात भर के लिए अपने स्कैल्प में छोड़ सकते हो। हल्की फुल्की सर्दियां हैं तो इसको लगाकर रात भर के लिए छोड़ दीजिए। बहुत ज़्यादा सर्द है तो शायद आप इसको लगाना नहीं पसंद करेंगे, बट इसको हल्की फुल्की सर्दियां जैसा इस समय का मौसम है, ऐसे में अगर आप इसको अप्लाई करते हो तो रात भर के लिए आप इसको आराम से लगाकर रख सकते हो, क्योंकि अभी शाम का समय है। मैंने खुद इसको लगाया है, इस समय शाम के साढ़े पाँच या छः बजने वाले होंगे। इस टाइम मैंने इसको लगाया है, मुझे बिल्कुल भी सर्दी का एहसास नहीं हो रहा क्योंकि ये सूखने भी लगा है। और इसको स्कैल्प पर अच्छे से आपको अप्लाई कर लेना है। स्कैल्प पर लगाने के बाद आपको हल्की सी मसाज ज़रूर करनी है। इसे लगाकर आपको ओवरनाइट छोड़ देना है। बेस्ट रिजल्ट के लिए ओवरनाइट छोड़ें, बट आप ओवरनाइट नहीं छोड़ सकते हो तो आप शैम्पू के दो घंटे पहले इस hairmask को ज़रूर अप्लाई करें। और दो घंटे का भी समय नहीं दे सकते तो कम से कम एक घंटे का समय तो ज़रूर दीजिएगा, वरना ये रेमेडी बेकार हो जाएगी, आपको उतना ज़्यादा फ़ायदा नहीं मिलेगा। तो कम से कम एक घंटे या दो घंटे आप शैम्पू के पहले इसको लगाकर ज़रूर रखें और रात भर के लिए रखते हैं तो बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट आपको मिलता है। इसे लगाने के बाद आपको ओवरनाइट रखना या फिर दो घंटे बाद आपको शैम्पू कर लेना है। हफ्ते में कम से कम दो बार इस hairmask को ज़रूर अप्लाई करना है। आप देखेंगे एक या दो एप्लीकेशन में ही आपका hairfall काफ़ी हद तक कंट्रोल हो जाएगा। और इसका लगातार एक महीने तक हफ्ते में दो बार रेगुलर इस्तेमाल कर लेते हैं तो जो भी बाल आपके झड़ गए हैं वो दोबारा से उगना शुरू हो जाते हैं। आपकी हेयर ग्रोथ को ये फास्ट कर देता है, झड़े बालों को दोबारा से उगाता है।
और आपके स्कैल्प की किसी भी तरह की फंगल इन्फेक्शन को भी दूर करने में ये बहुत ज़्यादा मदद करता है। बालों को जड़ों से मजबूत बनाता है, हेल्दी बनाता है, आपके बालों की थिकनेस को इंप्रूव करता है। इसे लगाकर हल्की सी मसाज जरूर करनी है ताकि इसकी सारी प्रॉपर्टीज आपकी स्कैल्प में अच्छे से ऑब्जर्व हो जाए। मैंने इसको लगा लिया, इसको लगाकर मैं ओवरनाइट छोड़ दूंगी और मैं नेक्स्ट डे शैम्पू करूंगी। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो लाइक करें। कोई भी क्वेरी रह जाती है तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks watching.